नागौर के खींवसर कस्बे में लॉकडाउन के बीच में अफवाहों का बाजार भी गर्म है। इसके चलते तंबाकू उत्पादों की कालाबाजारी जोरों पर है। मोटी कमाई के चक्कर में कोरोना काल में दुकानदार पूरी तरीके से लोगों की जान के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। शहर में दुकानदार के द्वारा गुटखे के दोगुना रुपए लेने का एक वीडियो वायरल हुआ, जिसमें दुकानदार कह रहा है कि माल की सप्लाई पूरी नहीं हो रही है और ब्लैक का माल बेच रहे हैं। इसको लेकर कई लोगों ने शिकायत दर्ज करवाई, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हुई। ऐसे में कालाबाजारी करने में लिप्त दुकानदारों के हौसले बुलंद है। हालाँकि सरकार ने तंबाकू उत्पादों पर से प्रतिबंध हटा लिया है और एमआरपी से अधिक कारोबार करने वाले पर उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई के निर्देश भी दिए हैं। वहीं संबंध में उपखंड अधिकारी अमित कुमार चौधरी का कहना है कि अधिक मूल्य लेने वाले दुकानदारों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। नागौर के खींवसर से आपको खबर बता रहे हैं, यहाँ पर दुकानदारों के द्वारा गुटखा और तंबाकू पदार्थों की कालाबाजारी जोरों पर है। एमआरपी से डबल रेट्स पर ये सभी बेचे जा रहे हैं और इसी क्रम में सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हुआ, जहाँ पर दुकानदार कह रहा है कि माल में स्टॉक की कमी है और ब्लैक का माल जो है वो फ़िलहाल बेचा जा रहा है।